स्टूडेंट्स, आप सभी का मेरे YouTube channel education highway पे स्वागत है। आज हम लोग जो रचना पढ़ने जा रहे हैं उसका शीर्षक है our Indian music stories and anecdotes, हमारी भारतीय संगीत कहानियाँ और लघु कथाएँ। इसका फर्स्ट पार्ट हम लोगों ने पहली क्लास में पढ़ा है। अब जो बचा हुआ पार्ट है उसको हम पढ़ते हैं। फर्स्ट पार्ट में लेखक ने भारतीय संगीत का इतिहास बताया कि विधाता ब्रह्मा ने इस संसार को खूब सुंदर बनाया था, पर यहाँ पर रहने वाले मनुष्यों ने उसको ध्यान नहीं दिया, उस पर फोकस उनका नहीं था। सरस्वती जो विधाता ब्रह्मा की असिस्टेंट हैं, उनकी सहायिका हैं, उन्होंने फिर मनुष्य जीवन में संगीत और अन्य सुंदर कलाओं का बीज बोया। फिर मनुष्य समाज इस सुंदरता का, प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद आ, आ, आनंदित होने लगा, उसका लाभ उठाने लगा। इसी संदर्भ में आर श्रीनिवासन जी आगे एक कहानी बताते हैं, जिसमें उदाहरण या अपनी बात को कहने के लिए अकबर के दरबार में सबको ले चल रहे हैं। आइए पढ़ते हैं। जैसा कि सिक्स पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि जो सर्वोत्तम कला है वो अपनी अंतरात्मा के प्रेरणा से प्रकट होती है, ना कि किसी के दबाव में। अब इसी बात को ये सिद्ध करना चाहते हैं श्रीनिवासन जी, कैसे? A story is told of Tansen the great bard of Akbar's court. एक कहानी है महान संगीतज्ञ तानसेन की, जो अकबर के दरबार में संगीतज्ञ थे, म्यूजिशियन थे, वहाँ पर गाना गाते थे। A story is told of Tansen the great bard of Akbar's court. Akbar के दरबार के महान कवि थे, संगीतज्ञ थे। बार्ड मीन्स कवि होता है, संगीतज्ञ होता है। Which illustrates this point vividly. इस कहानी को पढ़ने के बाद हम इस बात को स्पष्ट रूप से समझ पाएंगे कि जो सर्वोत्तम चीज़ है वो आंतरिक प्रेरणा से पैदा होती है, ना कि किसी के आदेश से। Tansen was a great musician. Tansen को सब जानते हैं। कभी भी संगीत की अगर बात की जाती है तो तानसेन, त्यागराज, बैजू बावरा, ये प्राचीन संगीतज्ञों की बात की जाती है। तानसेन एक महान संगीतज्ञ थे, महान गायक थे, बहुत ही अच्छे सिंगर थे। And Akbar was very fond of his music. Akbar, सम्राट अकबर जो थे वो उनके संगीत के बहुत बड़े शौकीन थे। उनकी संगीत को सुनने के बाद अकबर को बड़ा सुकून मिलता था, उन्हें बड़ा आनंद आता था। वन डे, कहानी को आगे बढ़ाते हुए, one day when Tansen was particularly, एक दिन जब तानसेन विशेष रूप से गुड मूड में थे, अच्छे फॉर्म में थे, ठीक है। Akbar went into ecstasy and asked him, Akbar उनके पास सीधे जाते हैं और उसने उनसे प्रश्न करते हैं, उनसे पूछते हैं, what is the secret of this sweet concord and notes which take me out of this world. आपके इस संगीत का क्या रहस्य है जो मुझे आपकी तरफ खींचे हुए लेके चला आता है, जो मुझे दीवाना बना देता है, आपके इस संगीत का क्या रहस्य है। What is the secret of this sweet concord, इस मधुर विजयता नोट्स और takes me out of this world, इस म्यूजिक संगीत का क्या रहस्य है उसको बताएं। फिर अकबर कहते हैं and transports me to divine regions, मुझे ऐसा लगता है कि मैं स्वर्ग की संगीत को सुन रहा हूँ, मुझे डिवाइन अनुभूति होती है आपके संगीत को सुनने के बाद, मुझे स्वर्गीय आनंद मिलता है, परमानंद मिलता है। तो आपके संगीत का क्या रहस्य है तानसेन जी बताएं, अकबर ने प्रश्न किया। I have not heard anyone else who can thus cast a spell of magic and make a slave of our hearts. मैंने अभी तक किसी को नहीं सुना, I have not heard anyone, मैंने अभी तक किसी ऐसे गायक को नहीं देखा, सुना, who can thus cast a spell, जो हमें, जो जिसको मैं इतनी मूल्य दे सकूं, इतना महत्व दूं, ठीक है। आप मैजिक, उसके गाने के, अ, स्वर को, उसके गाने के आनंद को इतना महत्व दूं। And make a slave of our heart, किसी भी संगीतज्ञ के गाने में इतना दम नहीं है, इतना बल नहीं है, इतना आकर्षण नहीं है जो मेरे हृदय को उसका गुलाम बना सके, पर आपके अंदर है। You are really wonderful. Tansen को अकबर जी बोलते हैं कि आप वास्तव में वंडरफुल हो, इसमें कोई दो राय नहीं है, आप वास्तव में अद्वितीय हो, मैचलेस हो तानसेन, तुम्हारा कोई जोड़ नहीं है। तो तानसेन जी उत्तर देते हैं, पैरा आठ शुरू होता है आपका। द ग्रेट बार्ड रिप्लाइड, उस महान कवि ने, गायक ने उत्तर दिया, सर महाशय, I am only a humble pupil of my master, मैं तो एक तुच्छ छोटा सा शिष्य हूँ अपने गुरु का, ठीक है। I am only a humble pupil, pupil of my master, मैं अपने मास्टर का, अपने गुरु का एक छोटा सा शिष्य हूँ, जिनका नाम क्या है, स्वामी हरिदास, जो स्वामी हरिदास जी हैं।
I have not mastered even a fraction of master's technique. मेरे अंदर तो उतना हुनर नहीं है, मेरे अंदर तो अपने गुरु का अंश मात्र भी हुनर नहीं है, जो हुनर उनके संगीत में है, जो कला उनके अंदर है। I have not mastered a even fraction, एक छोटा सा अंश भी मैं नहीं हूँ अपने गुरु के टेक्निक का, अपने गुरु के संगीत का। अकबर को बड़ा आश्चर्य होता है इस बात से। ग्रेस एंड चार्म, मास्टर के जो संगीत में ग्रेस है, चार्म है, आकर्षण है, जो सुंदरता है, उसका तो मैं अंश मात्र भी नहीं हूँ। अकबर तुरंत आश्चर्य हो जाता है। What am I beside him whose music is rhythmic flow of divine harmony. उनके संगीत के सामने मेरी क्या औकात है, तानसेन कहते हैं, उनके संगीत के सामने मेरी कोई औकात नहीं है जिसके संगीत में लयबद्धता है, राइथमिक है, लयबद्धता है, एक राइथमिक फ्लो है जो स्वर्गीय अनुभूति कराती है, डिवाइन हारमोनी पैदा करती है। Beauty and charm in sound, जिसके साउंड में, आवाज़ में सुंदरता है, आकर्षण है, उस संगीत के सामने तो मेरे संगीत में कोई दम ही नहीं है, तानसेन जी ने कहा। अकबर यहाँ पर आश्चर्य अपना व्यक्त करते हैं। What the emperors cried, emperors चिल्ला उठे, चिल्ला उठे मतलब जोर से आश्चर्यचकित होकर के बोले, is there one who can sing, क्या कोई ऐसा है जो गा सकता है, क्या कोई और भी ऐसा है जो गा सकता है, क्या गा सकता है। बेटर देन यू, आपसे भी अच्छा क्या कोई ऐसा है। Is our master such a great expert, is your master such a great expert, क्या आपके गुरु इस तरह से महान हैं जिनके सामने आपका संगीत अंश मात्र भी नहीं है, अकबर ने पूछा। तानसेन जी ने उत्तर दिया, I am but a pygmy by my master side, मैं अपने गुरु के सामने एक तुच्छ जीव हूँ, लिटिल प्रिग हूँ, ठीक है, जैसे माउंटेन के सामने स्क्वायरल होती है। सेड तानसेन, तानसेन ने उत्तर दिया। पैरा टेंथ आपका शुरू होता है। Akbar was greatly intrigued the intrigued, Akbar बहुत ज़्यादा इच्छुक हो गए, इंट्रीग्यूटेड हो गए, ग्यूड हो गए। He wanted to hear Haridas, अब उनके मन में एक लालसा पैदा हुई और वो हरिदास को सुनना चाहते थे। एम्परर दो ही वाज, यद्यपि वो सम्राट थे, he could not get Haridas to his court, लेकिन वो अपने दरबार में अब हरिदास जी को नहीं बुला सकते थे, ये निश्चय था। ठीक है, कारण क्या था?
So he and Tansen went to Himalayas where in his ashram. क्यों नहीं बुला सकते थे? लेखक कहता है कि हरिदास जी किसी का आदेश नहीं मानते थे, वो एक संत थे। अतः अकबर और तानसेन हरिदास जी के संगीत को सुनने के लिए हिमालय गए या जाना पड़ा, ऐसा कह सकते हैं। तो हिमालय में गए, हिमालय पर्वत पे गए। Where in his ashram dwelt the Swami, जहाँ पर स्वामी जी ने अपना आश्रम बनाया था। Tansen had already warned Akbar, Tansen ने पहले ही चेतावनी दे दी थी अकबर जी को that the Swami would sing only if he wanted to. Swami तभी गाते हैं जब उनका मन होता है, किसी के दबाव में नहीं गाते हैं। पैरा ग्यारह शुरू होता है। Several days they stayed at the ashram. Akbar और तानसेन बहुत दिनों तक आश्रम में ठहरे रहे, रुके रहे। But the Swami did not sing, लेकिन स्वामी गाना नहीं गाए क्योंकि उनका गाना गाने का मन नहीं था, वो अपनी पूजा आराधना में बिजी थे। Then one day Tansen sang on of the song, one of the song होना चाहिए, songs that by the Swami and, ऐसे सुन लेते हैं, थोड़ा यहाँ पे गलती है। देन वन डे, फिर एक दिन क्या होता है, तानसेन सैंग ऑन, तानसेन गाना गाते हैं, तानसेन सैंग सॉन्ग होना चाहिए, ऑफ द सॉन्ग्स उस गाने को गाते हैं, टाट बाई स्वामी, जिस गाने को गाने के, के को स्वामी जी ने सिखाया था, उस गाने को तानसेन एक दिन गाते हैं। और क्या होता है, डेलिबरेटली मीन्स होता है जानबूझकर, इच्छा से। Deliberately introduced a false note, उस गाने को गाते समय जानबूझकर तानसेन गलती कर देते हैं, जैसे स्वर में गाना चाहिए, चाहिए था वैसे नहीं गाते हैं। It had almost an electric effect, और जैसे ही तानसेन गलती करते हैं हरिदास के ऊपर जैसे कोई विद्युत प्रभाव पड़ा हो, इलेक्ट्रिक इफेक्ट पड़ा हो, ऐसा उनको झटका सा लगता है। ऑन द सेंट, हरिदास जी संत थे। His aesthetic, aesthetic nature deceived, उनका शांत स्वभाव जो हमेशा रहता था वो बदल गया। रिसीव्ड आ र्यूड शॉक, उनको एक झटका लगा और वो र्यूड में चेंज हो गए जो हमेशा जेंटल दिखते थे। He turn to Tansen and rebuked him, वो तानसेन की तरफ घूम पड़े और उनको डांटा, फटकारा। क्या कहते हुए डांटा? Saying what has happened to you Tansen, Tansen तुमको क्या हो गया है, ऐसा क्यों गलती कर रहे हो? That you are pupil of mine, आप मेरे शिष्य होकर के इतनी बड़ी गलती कर रहे हो, तुम्हें क्या हुआ है? Should commit such a gross blunder, मेरे शिष्य होने के बाद में आप इतनी भयानक गलती गाने में कर रहे हैं, मेरा नाम खराब करेंगे। इस विषय को लेकर के उन्होंने उनको डांटा।
Then he he then started singing the piece correctly. उस गाने का बचा हुआ हिस्सा फिर स्वामी हरिदास जी सही से गा करके तानसेन को सुनाए, सुनाने लगे। स्टार्टेड सिंगिंग, गाना गाना शुरू किया। The mode came upon him, और गाते समय वो गाने में डूब गए, उस फॉर्म में उतर गए जिस फॉर्म में, सुपर फॉर्म में उतर गए जिसमें गाना चाहिए। And enveloped in enveloped him and he forget himself in the music. वो स्वयं डूब गए, अपने आप को भूल गए गाना गाते समय, इतना सुंदर मोड में चले गए। Which filled the, फिर क्या कह, कहते हैं Tansen ji, which filled the earth and heaven, और गाने का जो माधुर्य था, गाने की जो सुंदरता थी, गाने का जो आकर्षण था, वो धरती और आसमान में फैल गया, भर गया। कहने का मतलब तानसेन फॉरगट देमसेल्फ, तानसेन स्वयं को भूल गए, सुध नहीं रही अपने आप की। In the sheer melody and charm of the music, उस सजीव आकर्षित करने वाले संगीत की सुंदरता में तानसेन डूब गए, उनको सुध नहीं रही अपने तन की मन की। It was a unique experience, Akbar का ये एक विचित्र अनुभव था अपने जीवन का। When the music stopped, जब संगीत समाप्त हुआ, Akbar turn to Tansen, Akbar Tansen की तरफ मुखातिब हुए और सेड, उनसे कहा, you say you learn music from this saint, तुम कहते हो कि तुमने गाना गाना इस संत महात्मा से सीखा। You learn music from this saint yet you seem to have missed the living charm of it all, लेकिन मुझे लगता है कि तुमने वो चीज़ नहीं सीखी जो सजीवता, जो आकर्षण आपके गुरु जी ने अभी गा के दिखाया, आप उस चीज़ को मिस कर गए, आप नहीं सीख पाए। ठीक है, मिस्ड द लिविंग चार्म, सजीव आकर्षण को आप मिस कर गए। फिर देखते हैं, ours seems to be but chaff, हम तो यहाँ पर एक, एक क्या कहते हैं, चाफ मीन्स होता है भूसा कह सकते हैं, बेकार चीज़। ठीक है, हमारी संगीत जो है एक तरह से इसके सामने बेकार है। Beside the soul stirring music, आत्मा को झकझोर देने वाली संगीत के सामने हमारे संगीत का कोई महत्व नहीं है। तानसेन ने ये बात पहले ही अकबर को कही थी। अगला पैरा शुरू होता है और इसी पैरा में निचोड़ है।
It is true, ये सच है, सर तानसेन ने कहा। It is true that my music is wooden and lifeless by the side of the living harmony and melody of the master. Master मेरे गुरु के जो म्यूजिक है, जो गाना है, जो गाने का तरीका है, उसके सामने ये सच है कि मेरा संगीत जो है वो निर्जीव है, उसमें कुछ नहीं है, क्योंकि मेरे गुरु के गाने में लिविंग हारमोनी है, सजीव हारमोनी है, उदारता है, मेलोडी ऑफ माय मास्टर। आगे देखते हैं, but then there is this difference. क्या कहा? लेकिन और अकबर इतने पे ही, सॉरी तानसेन इतने पे ही चुप नहीं हुए और बोले, लेकिन एक चीज़ का अंतर है वो आप नहीं जान पाए। अकबर जी से कहा, I sing to the emperor's bidding, मैं सम्राटों के आदेश पे गाता हूँ, मैं सम्राट के आदेश पे गाता हूँ। I sing to the emperor's bidding but my master sings to no man's bidding. लेकिन मेरे जो गुरु जी हैं वो किसी के आदेश पे नहीं गाते हैं। ये डिफरेंस आपने नहीं देखा, अकबर को बताया। बट ओनली व्हेन, लेकिन केवल जब, the prompting comes from this innermost self, उनके अंदर मन से जब उद्गार उठता है तब वो गाते हैं। ये अंतर है हमारे और हमारे गुरु में। That makes all the difference, यही हमारे और हमारे गुरु के बीच में डिफरेंस पैदा करता है। श्रीनिवासन जी यही चीज़ समझाना चाहते हैं कि जो सच्ची कला है वो किसी के आदेश से नहीं पैदा होती है। थैंक्स स्टूडेंट, धन्यवाद आपको। आप ऐसे ही पढ़ते रहें, आपका रिजल्ट अच्छा आए इसके लिए हमारी मेहनत, हमारा प्रयास जारी रहेगा। धन्यवाद।